नमस्कार मैं आपकी मत्धुरा की सांसत हेमा मालीनी कोरोना वाइरस के बारे में आपसे कुछ कहना चाहती हूँ मेरे प्रिये ब्रजवासियों माना कि ये दौर सारी दुनिया पर भारी है एक छोटा सा वाइरस इंसानों के लिए एक चुनोती बन कर खड़ा है पर हम डरे क्यों करोना से क्या डरना ये कहने के लिए अच्छा है सुनने के लिए अच्छा है लेकिन ये जीवाडू ये जो बैक्टिरिया है ये कोई परमानू से कम नहीं आज ये विस्पोर्ट बन कर बढ़ता जा रहा है इसलिए अपने आपको सुरक्षित रखिए हर एक घंटे में साबून से अपने हाथ को धोलीजे अगर जरूरत नहीं है तो बाहर मत जाईए सोशल गादरिंग से दूर रहिए क्योंकि ये आपस का मिलन बन सकता है विलन इसलिए अपने परिवार के साथ अपनों के साथ घर में समय बिताईए इससे अच्छा मुका और कहां मिलेगा आपको कुराणा के खिलाफ जंग में देश को जिताना है कुराणा से ना डरना है ना किसी को डराना है जनता को जागरुद करके कुराना को हराना है हमारे देश ने पहले भी कई मुसीबतों का डट कर सामना किया है और जीत भी हासिल किया है और मुझे पूरा यकीन है इस बार भी हम ज़रूर जीतेंगे हमारे प्रधान मंत्री माननिय नरेंदर मोधी जी की अपील को पूरा साथ दे इस रविवार 22 मार्च को आप सब घर पर ही रहें जनता कर्फ्यू का पालन करें मुझे पूरा यकीन है ये लडाई हम जरूर जीतेंगे क्योंकि ये सिर्फ मेरा नहीं करोड़ों भारत वासियों का ये विश्वास है संकल्प है आईए हम स्वस्त रहें और देश को भी स्वस्त रखें जय हिंद